एक बार एक कवी हुआ करता था, उसकी माली हालत इतनी खराब हुई कि घर में खाने के लाले पड़ गए इसी कारण उसने महल में जाकर राजा से मदद मांगने का फैसला किया राजा के बुलाए जाने पर उसने अपनी कवीताएं पढ़नी शुरू कर दी राजा बहुत प्रसन हुआ और उसने कवी से अपना इनाम मांगने के लिए कहा कवी ने मोहरों से सजे शतरंज की और इशारा करते हुए कहा महराज अगर आप पहले खाने में चावल का एक दाना रखें और हर खाने के लिए उसे दुगना करते जाएं तो मैं समझूंगा मुझे मेरा इनाम मिल गया बस इतना ही राजा ने पूछा सिर्फ चावल का एक दाना और सोना नहीं जी हाँ महराज तो फिर ऐसा ही हो दरबारियों ने चावल के दाने रखने शुरू कर दिये पहले खाने में एक दूसरे में दो तीसरे में चार चौथे में आठ इस तरह वो रखते गए जब दसमे खाने में चावल रखने की बारी आई तो उन्हें चावल के 512 दाने रखने पड़े बीस्में खाने तक संख्या बढ़कर पांच लाख चौबीस हजार दोसो अठासी हो गई आधे हिस्से तक आते आते बत्तीस्में खाने में चावल के दानों की गिनती दोसो चौदह करोड चौहत्तर लाख तिरासी हजार छेसो अर्तालीस हो गई जल्द ही गिनती अर्बों खर्बों में बढ़ गई आखिरकार अभागे राजा को अपना पूरा राजबाट उस चतुर कवी के हाथों सौपना पड़ा और इसके शुरुआत चावल के सिर्फ एक दाने से हुई थी अगर आप हर महीने नियम पूर्वक एक छोटी रकम निवेश करते हैं तब आपकी SIP आपके सेवा निवर्त होने तक एक बड़ी राशी बन सकती है